हाय गाइस तो आज मैं आप सब लोगों के लिए क्लास टेंथ आपकी जो बुक है क्षितिज जिसके इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस लाई हूँ। जैसे कि आपको पता है कि आपके बोर्ड एग्ज़ाम है और इसमें आपका हिंदी का एग्ज़ाम है तो वो आपका एग्ज़ाम आने वाला है तो आपको इंपॉर्टेंट क्वेश्चन चाहिए। तो उसके लिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की वीडियो है आप सबके लिए। अगर जो मैं क्वेश्चंस बताऊँ, आप सिर्फ़ उन्हीं के ऊपर मत रहिए, आपको सारे चैप्टर्स आपको उनका जो स्टोरी में क्या क्या है वो सब पता होने चाहिए। और आप भूल कर भी सैंपल पेपर बिल्कुल भी मत छोड़े, सैंपल पेपर्स की आपको प्रैक्टिस करनी ही करनी है। तो इसमें जैसे कि आप सबको सिलेबस पता ही होगा, बट एक बार मैं फिर भी बता देती हूँ। इसमें जो आपका डिलीट है वो जो आपका देव है, ये आपका डिलीट है, और यहाँ पे जो है आपका छाया मत छूना, ये जो कविता है ये आपका डिलीट है, और कन्यादान आपका ये डिलीट है। बाकी इसमें से कुछ भी डिलीट नहीं है, बाकी ये सब आपका आ रहा है। तो हमारा जो सूरदास जी के जो पद है, इनमें जो हमारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस बनते हैं, इसमें आपका क्वेश्चन नंबर थर्ड आपका इंपॉर्टेंट है, क्वेश्चन नंबर फाइव आपका इंपॉर्टेंट है, क्वेश्चन नंबर नाइन आपका इंपॉर्टेंट है, और क्वेश्चन नंबर इलेवन आपका इंपॉर्टेंट है इस वाले कविता से आपका। तो हम हमारे दूसरे जो तुलसीदास जी ने लिखा है राम लक्ष्मण परशुराम संवाद, जो ये है राम और लक्ष्मण और परशुराम के बीच में जो बातचीत हुई है चैप्टर उस पे है। तो I hope कि आप सबने पढ़ रखा होगा। तो इसके जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं वो मैं आपको बताती हूँ। आपके यहाँ जो है पेज नंबर फोर्टीन पर आपका क्वेश्चन नंबर वन आपका बहुत इंपॉर्टेंट है, देन नेक्स्ट आपका फोर्थ आपका इंपॉर्टेंट है, देन फिफ्थ एंड सेवेंथ आपका बहुत इंपॉर्टेंट है। सेवेंथ आपका काफी इंपॉर्टेंट है क्योंकि काफी बार सैंपल्स पेपर या फिर एग्जाम में आपसे पूछा जाता है। देन नेक्स्ट जो है आपका देव, ये जो आपका डिलीट है तो ये हमें नहीं करना है, तो हम इसको स्किप कर सकते हैं। जो जयशंकर प्रसाद जी की जो आपकी कविता कविता जो उन्होंने लिखी है आत्मकथा, इसमें जो आपके इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनते हैं, आपका फर्स्ट बहुत इंपॉर्टेंट है, देन आपका फोर्थ एंड आपका फिफ्थ, ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है इस कविता से। तो देन नेक्स्ट हम हमारे दूसरे सूर्यकांत त्रिपाठी जी, जिन्हें निराला भी कहते हैं, तो उनके जो है उत्साह और अट नहीं रही है, इसमें जो आपके कविता के जो आपके इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस बनते हैं वो आपका क्वेश्चन नंबर वन और टू है और आपका थ्री भी है। ज्यादा कुछ नहीं है, बट आप एक बार इनको पढ़ लीजिए तो आप इनका खुद लिख सकेंगे। तो ये आपके इंपॉर्टेंट क्वेश्चन इससे। जो दूसरा है आपका इस कविता से जो आपके इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनते हैं, पेज नंबर जो है आपका फोर्टी वन पे आपका क्वेश्चन नंबर आपका टू, थ्री और फोर, ये तीनों आपके बहुत इंपॉर्टेंट है, तो इनको जरूर से करिए। देन नेक्स्ट जो है हमारा छाया मत छूना, ये कविता हमारी नहीं आ रही है तो इसमें हमें ये करना नहीं है। तो इसके बाद जो है जो है हमारा कन्यादान, ये कविता आपकी नहीं आ रही तो ये हमें नहीं करनी है। तो इसके बाद जो है आपका संगतकार, ये जो है आपका, इसमें जो आपके इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस बनते हैं, इसमें आपका क्वेश्चन नंबर वन आपका इंपॉर्टेंट है, क्वेश्चन नंबर फोर्थ आपका इंपॉर्टेंट है और क्वेश्चन नंबर सेवेंथ आपका इंपॉर्टेंट है इस वाली कविता से। तो जब हमारे यहाँ पे हमारा गद्य खंड आ जाता है तो इसमें जो है हमारे सारी पोएम्स आ जाती है इसमें। तो इसमें जो नेताजी का चश्मा में जो आपके इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं, आपका क्वेश्चन नंबर वन और क्वेश्चन नंबर टू आपके इंपॉर्टेंट है इससे, और इसमें आपका क्वेश्चन नंबर थर्ड भी आपका इंपॉर्टेंट है। तो then next जो है हमारी कविता बाल गोविंद भगत, इस वाली कविता में जो आपके important question question number one, two, five और सेवन, ये आपके इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है इस वाली कविता से। Then next जो आपकी कविता है लखनवी अंदाज, ये कविता भी बहुत अच्छी है, अगर आपने पढ़ी हुई होगी तो इसमें आपका क्वेश्चन नंबर वन और थर्ड आपका ये इंपॉर्टेंट है। Then next आपकी जो ये कविता मानवीय करुणा की दिव्य चमक, इस कविता में जो आपके इंपॉर्टेंट है question number one, two, six and seven आपके ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके इस कविता से। Then next आपका मन्नू भंडारी जी की जो ये कविता है, ये कहानी, एक कहानी यह भी, इस कविता में जो आपके इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस बनते हैं आपका फर्स्ट और फोर्थ, ये आपके इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है इस कविता से। तो आपकी जो अगली कविता है स्त्री शिक्षा के विरोधी कुतुर्गों का खंडन, इस कविता में जो आपके इंपॉर्टेंट है पेज नंबर 109 पर आपका क्वेश्चन नंबर टू आपका इंपॉर्टेंट है। Then next आपका फोर्थ एंड फिफ्थ आपका ये इंपॉर्टेंट है। Then next जो आपकी आखिरी कविता है इसमें नौबत खाने में इबादत, इस कविता में जो आपके इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपका क्वेश्चन नंबर वन आपका इंपॉर्टेंट है, फोर, सिक्स एंड सेवन ये आपके इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है इस कविता से। तो ये थे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन इस पूरी बुक से। तो then next जो है हमारे इसमें जो आपका दूसरा भाग है कृतिका, इस बुक से आपके जो इसमें इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस बताऊँगी मैं आपके, जैसे कि आपको पता ही होगा आपका इसमें आपका जॉर्ज पंचम की नाक और आपका फोर्थ ये वाला चैप्टर आपका डिलीट है, तो ये आपको नहीं करना है। तो हमारे जो पहला चैप्टर है माता का आंचल, इसमें जो आपके इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस बनते हैं वो मैं आपको बताऊँगी। तो इसमें जो आपके इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस बनते हैं, क्वेश्चन नंबर टू आपका इंपॉर्टेंट है, क्वेश्चन नंबर फोर आपका इंपॉर्टेंट है, फाइव इंपॉर्टेंट है, आपका एट, नाइन और ट्वेल्व आपका इंपॉर्टेंट है इस चैप्टर से। Then next आपका जॉर्ज पंचम की नाक आपका डिलीट है, तो ये आपको नहीं करना है। हमारा जो तीसरा चैप्टर है साना साना हाथ जोड़ी, इसमें जो आपके इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं आपके पेज नंबर ट्वेंटी नाइन पर है, इसमें आपका क्वेश्चन नंबर वन आपका इंपॉर्टेंट है। Then next आपका क्वेश्चन नंबर सिक्स आपका इंपॉर्टेंट है, आपका टेन, थर्टीन और फोर्टीन ये आपके इंपॉर्टेंट है। ये नहीं कि जो मैंने आपको इंपॉर्टेंट बता दिया आपको सिर्फ यही करना है, आपको पूरा चैप्टर अच्छे से पढ़ना है और कैसे भी क्वेश्चंस आ सकते हैं, तो ये जस्ट आपके एंड टाइम पे या फिर आपकी प्रैक्टिस के लिए भी हो सकते हैं, तो ये आप और इनको छोड़िएगा नहीं बिल्कुल भी, आपको करने ही करने हैं।
इसके बाद जो आपका चैप्टर है, मैं क्यों लिखता हूँ, इस वाले चैप्टर में जो आपके इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपका क्वेश्चन नंबर वन आपका इंपॉर्टेंट है, थ्री आपका इंपॉर्टेंट है, सिक्स एंड सेवन आपके इंपॉर्टेंट है, जो कि पेज नंबर फोर्टी फाइव पर है। तो ये आपके इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस थे इस आपकी बुक से। तो आपको अच्छे से अपने सारे चैप्टर्स करने हैं, सारे अच्छे से समझना है, आपको पोएम्स के वर्ड्स जो आपके हैं उन सबको अच्छे से पढ़ना है और आपको अच्छे से प्रैक्टिस करनी है questions की और सैंपल पेपर्स की भी आपको प्रैक्टिस करनी है। सैंपल पेपर आपको प्रैक्टिस करनी ही है, क्योंकि सैंपल पेपर में आपको पता चल जाए कि किस तरह से आपके questions आते हैं और किस तरह से आपका पैटर्न है। तो ये जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है इसको आप बिल्कुल भी छोड़िएगा नहीं। ये मैंने आपको एंड टाइम पे या फिर आपको ये करने ही करने ये questions बताया और इनके भरोसे बिल्कुल मत रहिएगा कि ये कर लिए तो सारा हो जाएगा। तो आपको ये भी करना है और आपको अपनी तरफ से भी आपको प्रैक्टिस करनी है। तो ये था आज की वीडियो के लिए। Thank you so much watching.